नमस्कार दोस्तों, देखिए साथियों, आज एनसीईआरटी की क्लास जो सिक्स है History, उसका नेक्स्ट चैप्टर हम पढ़ने वाले हैं, नए प्रश्न नये विचार। और जो पिछली क्लास थी हमारी, उसमें से आपको यह बताना है कि जो वज्जी महाजनपद था उसकी राजधानी क्या थी, वो कमेंट करके बताइएगा। तो आगे चलते हैं हम। अनघा निकली शेर पर। अनघा ये बच्ची का नाम है। आज पहली बार अपने विद्यालय की ओर से सैर पर जा रही थी। इसके लिए उसने देर रात पुणे से वाराणसी की ट्रेन पकड़ी। स्टेशन पर अनघा को छोड़ने आई उसकी मां ने अध्यापिका से कहा, बच्चों को बुद्ध के बारे में बताने के साथ साथ उन्हें सारनाथ दिखाने भी ले जाइएगा। तो अब क्या है सारनाथ में, और थोड़ा सा देखिए मेरी जो बोलने की स्पीड है मैं उसको थोड़ा सा फास्ट कर रहा हूँ, यानी जो बोलने की स्पीड गति थोड़ी तेज कर रहा हूँ, क्योंकि जहां सिर्फ लाइन टू लाइन है तो उसमें जो है थोड़ा चीजें जल्दी इसमें हो जाए। हालांकि नेचुरल स्पीड मेरी वही है जो मैं अभी बोल रहा हूँ, थोड़ी सी मैं इसको गति बढ़ा रहा हूँ इन वीडियो में। तो बुद्ध की कहानी, बौद्ध धर्म के संस्थापक सिद्धार्थ थे, जिन्हें गौतम के नाम से भी जाना जाता था। उनका जन्म हुआ था लगभग 2500 वर्ष पूर्व। यह वह समय था जब लोगों के जीवन में तेजी से परिवर्तन हो रहे थे, जैसा कि तुमने अध्याय पांच में पढ़ा। महाजनपदों के कुछ राजा इस समय बहुत शक्तिशाली हो गए थे और हजारों सालों के बाद फिर से नगर उभर रहे थे। गांवों के जीवन में भी बदलाव आ रहा था। अध्याय नौ में देखो तो आगे देखेंगे। बहुत से विचारक इन परिवर्तनों को समझने का प्रयास कर रहे थे। वे जीवन के सच्चे अर्थ को भी जानना चाह रहे थे। तो ये 2500 वर्ष पूर्व तो महात्मा बुद्ध के बारे में बेसिक सी बातें हैं। गौतम बुद्ध इनको कहते थे, बचपन का नाम था सिद्धार्थ। और बहुत से विचारक इन परिवर्तनों को समझने का प्रयास कर रहे थे। वे जीवन के सच्चे अर्थ को भी जानना चाह रहे थे। तो वो जो बदलाव का समय है, देखिए जो पूर्व वैदिक काल और उत्तर वैदिक काल, तो महात्मा बुद्ध है ये छठी शताब्दी ईसा पूर्व में आते हैं। तो पूर्व जो उत्तर वैदिक काल हम जिसको कहते हैं हजार ईसा पूर्व से 600 ईसा पूर्व का समय। तो इस उत्तर वैदिक काल के अंदर कर्म कांड जो है वो बहुत ज्यादा बढ़ गए थे। जैसे ये आ, किसी भी चीज के लिए हवन वगैरह है तो हर चीज के लिए ये ऐसा नहीं है कि जो ऋग्वैदिक काल है उसमें भी होते थे, लेकिन यहाँ थोड़ा सा आप कह सकते हो कि इस तरह के कर्म कांड जो है इनमें बहुत ज्यादा वृद्धि हो गई थी। हर चीज के लिए, जैसे मान लीजिए कि किसी के मृत्यु हो गई तो उसको ये कहा कि तेरे परिवार में इसकी मृत्यु हुई है, जब तक सौ जो है ब्राह्मणों को भोजन नहीं कराओगे या सौ गायें तुम दान नहीं करोगे तो तब तक जो है वो तुम्हारे जो ऊपर पिताजी गए हैं उनको स्वर्ग नहीं मिलेगा। इस तरह की जो कई कुरीतियां उसमें आनी शुरू हो गई थी। और आपको मैंने बताए थे चार वर्ण होते हैं, ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य और शूद्र। तो शूद्रों को तो कभी कोई अधिकार दिया ही नहीं किसी ने। ब्राह्मण जो हैं, अब देखिए अभी चीजें थोड़ी सी बेसिक सी चीजें हैं, इतिहास की चीजें हैं, एक इनको समझना जरूरी होता है। ऋग्वैदिक काल का जो समय था वो कर्म आधारित था, यानी मैं ओवरऑल आपको अगर समझा रहा हूं उसमें एक बार आप एनसीईआरटी भूल जाओ। ऋग्वैदिक काल के का जो समय था उसमें चार वर्ण है, ये कर्म आधारित थे। यानी जैसे मान लीजिए ब्राह्मण जो ज्ञान देने वाला, उससे ये बने थे कार्य के आधार पर, इनका जो वर्गीकरण किया गया था कार्य के आधार पर। ब्राह्मण उसको कहते थे ब्रह्म, यानी जिसको ज्ञान होता था, जो ज्ञान प्राप्त करता था और अध्ययन अध्यापन वो जो लोग करते थे उनको ब्राह्मण कहते थे। जो युद्ध करते थे, रक्षा करते थे वो क्षत्रिय, जो व्यापार वाणिज्य में थे वो वैश्य, और इन तीनों वर्गों की सेवा का जो काम है वो जो करते थे वो शूद्र कहते थे। ऋग्वैदिक काल में यह व्यवस्था थी कि अगर ब्राह्मण के कोई संतान है और उसमें योग्यता है क्षत्रिय बनने की, उसको अध्ययन अध्यापन में कोई रुचि नहीं है, तो वो अपना वर्ण चेंज कर सकता था, वो क्षत्रिय वर्ण में जा सकता था। वो क्षत्रिय वाला को, कोई मान लीजिए किसी क्षत्रिय के घर किसी का जन्म हुआ, अब उस बच्चे की कोई शौक नहीं है युद्ध करने का, उसका अध्ययन में रुचि है, उसको पढ़ना पढ़ाना बहुत अच्छा लगेगा बच्चे को, तो वो बच्चा ब्राह्मण में आ सकता था। ये व्यवस्था थी ऋग्वैदिक काल में। जैसे ही हम उत्तर वैदिक काल में आते हैं तो उस समय जो ब्राह्मण वर्ण के अंदर लोग थे उन्होंने ये देखा कि ये काम बहुत सही है, क्योंकि जो ब्राह्मण वर्ण था इनका मुख्य काम था ज्ञान देना, अध्ययन अध्यापन करवाना, जितने भी हवन वगैरह होते थे वो सब करवाना, जो पुरोहित होते थे वो सब ब्राह्मण थे। तो अब चूंकि ज्ञान देने वाले जो लोग होते हैं उनका हर कोई सम्मान करता है, क्षत्रिय भी सम्मान करेगा, वैश्य भी करेगा और शूद्र भी करेगा। तो यहां से जो ब्राह्मण वर्ण के लोगों ने यह देखा कि यह काम तो बहुत सही है और तीनों ही हमारे सामने आके और हमें प्रणाम करते हैं, तो यहां से उन्होंने क्या किया, इस चीज को जो है वो जन्म आधारित कर दिया कि ब्राह्मण का जो पुत्र है वो ज्ञान ही देगा, अब चाहे उसमें ज्ञान हो या नहीं हो, उसकी कोई रुचि हो या नहीं हो, लेकिन अब इन्होंने वहां से उसको क्या बना दिया, जो ऋग्वैदिक काल के अंदर व्यवस्था थी कर्म आधारित, उत्तर वैदिक काल में वो आती आती व्यवस्था कैसे हो गई, जन्म आधारित हो गई।
अब जन्म आधारित हो गई, धीरे धीरे जो कर्मकांड है ये भी बहुत ज्यादा होने लगे, कई जो है वो कुरीतियां आने लगी कि तुम्हें यज्ञ करना ही पड़ेगा, भले तुम्हारे पास कुछ नहीं है। कोई कह रहा है साहब उसके घर में किसी की मृत्यु हो गई, तुम्हें सौ गायें दान करनी पड़ेगी, और भले ही उसका कोई सामर्थ्य नहीं है। जब इस तरह की चीजें होने लग गई तो उस वक्त जो ब्राह्मण वर्ण के लोगों का है वो इतना ज्यादा प्रभाव हो गया था कि इनका विरोध करने की जो क्षमता है वो किसी में नहीं थी, यहां तक कि क्षत्रियों के अंदर भी नहीं थी कि वो इतना विरोध कर पाए। वैश्य और शूद्र में तो बिल्कुल ही नहीं थी। क्षत्रिय जो थे उनमें ऐसा नहीं है कि उनमें जो क्षमता है वो नहीं थी, क्षमता थी, लेकिन खुल्लम खुला इस तरह से विरोध कैसे करें। तब इन्होंने क्या किया, छठी शताब्दी ईसा पूर्व का जो समय था उस समय एक तरफ महात्मा बुद्ध आते हैं और एक तरफ आएंगे महावीर स्वामी। और आप दोनों ही देख लीजिए, दोनों ही क्या थे, क्षत्रिय थे, राजकुल परिवार से थे। और तब उन्होंने जो है वो उन्होंने राज परिवार जो था उसको साइड में किया और फिर पूरी तरह से जैसे संत महात्मा होते हैं उस तरह का जीवन अपनाया। लेकिन सबसे बड़ी बात देख लीजिएगा, महावीर स्वामी और महात्मा बुद्ध दोनों ही विरोध करते हैं किस चीज का, कर्म कांड का, भयंकर विरोध करते हैं वो। हालांकि ऐसा नहीं है कि इसके बारे में कुछ गलत बोलते हैं, लेकिन वो इस चीज को नकारते थे। जैसे मान लीजिए किसी से आप, जैसे महात्मा बुद्ध के बारे में सब जानते हैं कि उनसे कोई पूछता था कि आत्मा क्या है, परमात्मा क्या है, आत्मा का मरने के बाद क्या होता है, तो इस तरह के सवालों का महात्मा बुद्ध ने कभी जवाब नहीं दिया। और ऐसे जो क्वेश्चन होते थे उनको हम कहते थे अव्यक्तानी, यानी महात्मा बुद्ध कहते थे कि इनको व्यक्त नहीं किया जा सकता। अब ऐसा थोड़ी है कि महात्मा बुद्ध को जानकारी थी नहीं, बुद्ध तो बुद्ध थे, तो महात्मा बुद्ध को तो जानकारी थी। महात्मा बुद्ध कहते थे कि इन प्रश्नों का उत्तर देने का मतलब उसी तरह से है कि किसी व्यक्ति के तीर लगा है और आप उस व्यक्ति के पास में जाकर के और उसका तीर निकालने के बजाय हम उससे यह पूछते हैं कि तुम्हें ये तीर किसने मारा, क्या तुमने उस जिसने तीर मारा उसको मारते हुए देखा तुमने, क्या वो इधर से भागा या उधर से भागा? अच्छा, वो चांद की देखो, चांद की रोशनी कितनी खूबसूरत लग रही है, चांद की चांदनी कितनी सुंदर है, वो व्यक्ति दर्द से करा रहा है और तुम उसका दर्द दूर करने के बजाय तीर निकाल के मलहम लगाने के बजाय उससे इस तरह के सवाल पूछ रहे हो। यही इस तरह के जो सवाल है इनका जवाब देना है। और इसीलिए महात्मा बुद्ध के दर्शन को भी हम व्यवहारिक दर्शन कहते हैं।
महात्मा बुद्ध के सबसे बड़ा यही था कि दुख, दुख को दूर करना, और उसी के लिए उन्होंने चार आर्य सत्य दिए। तो सब कड़ियाँ एक दूसरे से जुड़ी हुई है। ये क्यों जो क्षत्रिय धर्म वाले थे, क्यों महात्मा बुद्ध और महावीर स्वामी को इस रूप में आना पड़ा? हाँ, वो ज्ञानी थे निश्चित रूप से, नो डाउट, लेकिन जो ब्राह्मण वर्ण का इतना भयंकर प्रभाव हो चुका था उस समय, और प्रभाव तो देखिए जो ऋग्वैदिक काल है वहाँ भी था, लेकिन जब आप किसी को परेशान नहीं करते तो लोगों को कोई समस्या नहीं है, सब वही मान सम्मान है। लेकिन अब तो वो चीजें बदल चुकी है, आपने वर्ण व्यवस्था को जन्म आधारित कर दिया। शूद्र का बच्चा है वो जो शूद्र वर्ण में है वो कितना ही इंटेलिजेंट हो, कितना ही वीर हो और कितना ही उसकी व्यापार वाणिज्य की उसमें क्षमता हो, आप उससे तीनों की सेवा ही जो है वही करवाओगे। ये व्यवस्था हो चुकी थी उत्तर वैदिक काल में। तो और किसी के अंदर इतनी क्षमता नहीं थी कि वो इतना विरोध कर सके। क्षत्रिय जो थे इनमें क्षमता थी और इनमें इस रूप में ये आते हैं महावीर स्वामी और महात्मा बुद्ध, और आप देखते हैं कि किस तरह से इन्होंने कर्म कांड का विरोध किया था। और अगर आपको और ज्यादा जानकारी हो तो महावीर स्वामी और महात्मा बुद्ध दोनों ही जो हैं, यानी बौद्ध दर्शन और जैन दर्शन, ये दोनों ही वेदों में विश्वास नहीं करते थे, ये वेदों को नहीं मानते थे और ना ही ये किसी ईश्वर को मानते थे। ये बात अलग है कि इनकी मृत्यु के पश्चात, महात्मा बुद्ध और महावीर स्वामी के मृत्यु के पश्चात इनके जो अनुयायी थे उन्होंने इनको ईश्वर के रूप में स्थापित कर दिया, लेकिन इन्होंने खुद ने कभी भी किसी भी ईश्वर की, ईश्वर को नहीं मानते थे ये, और ना ही ये वेदों को मानते थे। उसका रीजन क्या था? ऐसा थोड़ी है कि वेदों में जो लिखी गई बातें हैं वो गलत थी, लेकिन वेदों की व्याख्या गलत करनी शुरू कर दी थी इस वर्ण में, ब्राह्मण वर्ण में, अपने लाभ के लिए। तो इसलिए वो इस चीज को नकारते थे और इस बारे में बात ही नहीं करते थे। तो ये, अ, सही अर्थों में एक History जब आप पढ़ते हैं तो उसमें ये चीजें होती है कि क्यों घटना क्यों हुई थी। ऐसा नहीं है, ये सिर्फ एक संयोग नहीं है कि महात्मा बुद्ध को अचानक ज्ञान प्राप्त हुआ, उनको इस तरह से फील हुआ और वो घर छोड़ के निकल गए, या महावीर स्वामी घर छोड़ के निकल गए और, अ, जो है उनको इस तरह से ज्ञान प्राप्त हो गया। बहुत से रीजन थे उस समय। जब डीपली गहराई से आप अध्ययन करते हो तब आपको चीजें समझ में आती है कि ये घटनाक्रम क्यों होते हैं।
तभी आप महात्मा बुद्ध ने पूरे जीवन इस इस चीज पे जोर दिया कि व्यक्ति दुखी है, उसके दुख को दूर करो, बाकी चीजों का कोई महत्व नहीं है। इसीलिए उनको व्यवहारिक दर्शन कहते हैं हम, महात्मा बुद्ध का जो था। बौद्ध धर्म के संस्थापक हैं वो सिद्धार्थ थे, जिन्हें गौतम के नाम से भी जाना जाता था। और अब इसके आगे की चलो अब बात आई गई है तो मैं और बताता हूं आपको। अब जब महात्मा बुद्ध का जब बौद्ध दर्शन आ जाता है और महावीर स्वामी का भी आया, चूंकि महात्मा बुद्ध का जो बौद्ध दर्शन है अशोक ने बहुत विस्तार दिया। इन दर्शन को जो है चारों ओर फैलाने में राजाओं का बहुत बड़ा योगदान था। अशोक जो है महात्मा बुद्ध की शिक्षाओं से बहुत ज्यादा प्रभावित था और उसने हर जगह बौद्ध धर्म ही बौद्ध धर्म कर दिया। तो जब ये इतना ज्यादा प्रचार प्रसार बौद्ध धर्म का हो गया हिंदुस्तान में, हिंदुस्तान के बाहर आसपास के सब कंट्री में, तब जो हिंदू धर्म से संबंधित जो वेद वगैरह थे वो सब हाशिए में चले गए। और तब ये एहसास हुआ कि ये हमने बहुत बड़ी गलतियां कर दी कि हमने ज्यादा इसको क्या बना दिया, कर्मकांड प्रधान बना दिया, और इसी कारण से लोग हमसे दूर चले गए। और महात्मा बुद्ध का क्या दर्शन था? बिल्कुल सीधा सिंपल सा दर्शन है कि किसका दुख दर्द है उसको दूर करो। और एक तरफ आप कह रहे हो कि सौ गायें दान करो, व्यक्ति किस तरफ जाएगा कि जो दुख दर्द वाली बात कर रहा है वो ज्यादा भला आदमी है। और तभी देखेगा आप भविष्य के अंदर फिर आदि गुरु शंकराचार्य जी का जन्म होता है और चारों दिशाओं में उन्होंने मठों की स्थापना की। और उस समय जो है फिर शंकराचार्य जी से पहले जो है फिर उपनिषद आते हैं। तो उपनिषद जो है वो पूरी तरह से ज्ञान कांड है और उपनिषदों में कोई भी इस तरह की बात नहीं है। आपको शायद उपनिषदों के बारे में हो सकता है आप शायद एक ही समझते हो, उपनिषद वेद एक नहीं है। उपनिषद पूरी तरह से ज्ञान कांड है। उपनिषद में कहीं भी यह लिखा हुआ नहीं है कि आपने ये अगर पाप किया है तो आप इसके लिए हवन करवा दो, आपके घर में किसी की मृत्यु हो गई उसकी स्वर्ग प्राप्ति चाहते हो तो बीस गाय दान कर दो। ये कहीं उपनिषद में, किसी भी उपनिषद में नहीं है। एक सौ आठ उपनिषद है मैन, किसी भी उपनिषद में नहीं लिखा हुआ है। और इसीलिए उपनिषद को हम ज्ञान कांड कहते हैं। तभी आप जो पढ़ते हैं संहिता, वेदों के चार भाग, ब्राह्मण, आरण्यक और उपनिषद। तो संहिता जो है वो चार जो वेद है, ऋग्वेद, यजुर्वेद, सामवेद, अथर्ववेद, वो इसी संहिता के पाठ हैं। वो ये चार भाग हैं। और दूसरा जो ब्राह्मण है यह था पूरी तरह कर्मकांड। यहां से गिरावट शुरू होती है।
उस समय बौद्ध धर्म का प्रचार प्रसार होने लग गया हर जगह। तो फिर आरण्यक आता है और आरण्यक जो है वो ब्राह्मण और उपनिषद के बीच की कड़ी है जोड़ने की, और आरण्यक के बाद आता है पूरी तरह से उपनिषद, यानी ये है ज्ञान कांड। तो इसके बाद में जो है फिर शंकराचार्य जी ने आकर उपनिषदों की व्याख्या की और जन जन तक उसको पहुंचाया। तो फिर से वापस जो है ये जो वेद उपनिषद रहे इनका प्रचार प्रसार होता है। और जो पहले बुराइयाँ बीच में शुरू हो गई थी उन बुराइयों को दूर किया उपनिषदों ने। तो सब कड़ियाँ एक दूसरे से जुड़ी हुई है। तो बुद्ध की कहानी तो यह हो गया कि अब है बुद्ध जो है वो क्षत्रिय थे और शाक्य नामक एक छोटे से गण से संबंधित थे। युवावस्था में ही ज्ञान की खोज में उन्होंने घर के सुखों को छोड़ दिया। अनेक वर्षों तक वे भ्रमण करते रहे और अन्य विचारकों से मिलकर चर्चा करते रहे। तो युवावस्था में ही ज्ञान की खोज में उन्होंने घर के सुखों को छोड़ दिया और अनेक वर्षों तक वे भ्रमण करते रहे, अन्य विचारकों से मिलकर चर्चा करते रहे। अंततः ज्ञान प्राप्ति के लिए उन्होंने स्वयं ही रास्ता ढूँढने का निश्चय किया। इसके लिए उन्होंने बोध गया बिहार में एक पीपल के नीचे कई दिनों तक तपस्या की। अंततः उन्हें ज्ञान प्राप्त हुआ। इसके बाद वे बुद्ध के रूप में जाने गए। यहाँ से वे वाराणसी के निकट स्थित सारनाथ गए, जहाँ उन्होंने पहली बार उपदेश दिया। तो सारनाथ जो जगह है बहुत ही खूबसूरत है, बहुत ज्यादा सुंदर है। पहली बार उपदेश दिया था। कुशीनारा में मृत्यु से पहले का शेष जीवन उन्होंने पैदल ही एक स्थान से दूसरे स्थान की यात्रा करने और लोगों को शिक्षा देने में व्यतीत किया। तो कुशीनारा में मृत्यु होती है। पहला उपदेश कहाँ दिया था? सारनाथ में। बुद्ध ने यह शिक्षा दी कि यह जीवन कष्टों और दुखों से भरा हुआ है और ऐसा हमारी इच्छा और लालसाओं जो हमेशा पूरी नहीं हो सकती के कारण होता है। कभी-कभी हम जो चाहते हैं वह प्राप्त कर लेने के बाद भी संतुष्ट नहीं होते और एवं और अधिक वस्तुओं को पाने की इच्छा करने लगते हैं। अब जैसे मान लीजिए कोई रीट का एग्जाम दे रहा है तो उसको लगेगा नहीं मैं आगे और तैयारी करूँ, सेकंड ग्रेड की तैयारी करूँ या फ़र्स्ट ग्रेड करूँ। फ़र्स्ट ग्रेड में हो जाए तो उसको लगेगा मैं अब जो कॉलेज लेक्चरर है, असिस्टेंट प्रोफेसर, उसकी तैयारी करूँ। तो और होना भी चाहिए, वो कोई चीज़ गलत नहीं है। हमेशा इंसान को उन्नति करने के लिए प्रयास करते रहना चाहिए। सच्चे अर्थों में सफलता वही होती है, कंटिन्यू प्रयास करते रहना आगे से आगे के लिए। बुद्ध ने इस लिप्सा को जो है वो क्या कहा है, चूँकि अब हम महात्मा बुद्ध का पढ़ रहे हैं, इनका यहाँ जो अर्थ है वो इच्छाओं से है।
कि व्यक्ति की जो इच्छा है वो कभी खत्म नहीं होती। जैसे मान लीजिए आज आपके पास बाइक आ गई, अब थोड़े दिन में आपकी इच्छा होगी कि मेरे पास कार हो जाए, कार आ गई, थोड़े दिन में इच्छा हो जाएगी कि अब मेरे पास बड़े वाली कार आ जाए, फिर मेरे पास ये वाली हो। तो इस तरह से तृष्णा कहा है, बुद्ध ने शिक्षा दी कि आत्म संयम अपनाकर हम ऐसी लालसा से मुक्ति पा सकते हैं। तो ये सारनाथ स्तूप है, इस इमारत को स्तूप के नाम से जाना जाता है। यहीं पर बुद्ध ने अपना सर्वप्रथम उपदेश दिया था। इस घटना की स्मृति में यहाँ स्तूप का निर्माण किया गया। अध्याय ग्यारह में तुम इन स्तूपों के बारे में और अधिक पढ़ोगे। ग्यारहवां जो अध्याय आएगा उसमें डिटेल में और है इनके बारे में। तो ये सारनाथ स्तूप है जहां महात्मा बुद्ध ने अपना पहला उपदेश दिया था। ये सारनाथ स्तूप है। ऐसे लोगों को दयालु होने और मनुष्य के साथ साथ जानवरों के जीवन का भी आदर करने की शिक्षा दी। वे मानते थे कि हमारे कर्मों के परिणाम चाहे वे अच्छे हों या बुरे, हमारे वर्तमान जीवन के साथ साथ बाद के जीवन को भी प्रभावित करते हैं। आप देख लीजिए कि महात्मा बुद्ध के बारे में मैंने आपको बताया, कर्म कांड को नहीं मानते थे, लेकिन कर्म सिद्धांत इसको मानते थे कि जैसा जो कर्म करोगे उसका उसी प्रकार का जो फल है वो मनुष्य को मिलता है। बुद्ध ने अपनी शिक्षा सामान्य लोगों की प्राकृत भाषा में दी थी, इसे सामान्य लोग भी उनके संदेश को समझ सकें। और जबकि ये वेद वगैरह थे, ये किसमें होते थे? संस्कृत में। तो संस्कृत आम व्यक्ति को आती नहीं थी, तो भाषा का बहुत बड़ा योगदान होता है। बुद्ध ने कहा कि लोग किसी शिक्षा को केवल इसलिए नहीं स्वीकार करें कि वह उनका उपदेश है, बल्कि वे इसे अपने विवेक से मापें। आओ देखें उन्होंने ऐसा किस प्रकार किया। किसा गौतमी की कहानी। यह बुद्ध के विषय में एक प्रसिद्ध कहानी है। एक समय की बात है, किसा गौतमी नामक एक स्त्री का पुत्र मर गया। इस बात से वह इतनी दुखी हुई कि अपने बच्चे को गोद में लिए नगर की सड़कों पर घूम घूम कर लोगों से प्रार्थना करने लगी कि कोई उसके पुत्र को जीवित कर दे। एक भला व्यक्ति उसे बुद्ध के पास ले गया। बुद्ध ने कहा, मुझे एक मुट्ठी सरसों के बीज लाकर दो, मैं तुम्हारे पुत्र को जीवित कर दूंगा। किसा गौतमी बहुत प्रसन्न हुई, पर जैसे ही वह बीज लाने के लिए जाने लगी तभी बुद्ध ने उसे रोका और कहा, यह बीज एक ऐसे घर से मांग कर लाओ जहां किसी की मृत्यु न हुई हो। किसा गौतमी एक दरवाजे से दूसरे दरवाजे गई, लेकिन जहां भी गई उसने पाया कि हर घर में किसी न किसी के माता पिता, भाई बहन, पति पत्नी, बच्चे, चाचा चाची, दादा दादी की मृत्यु हुई थी। बुद्ध दुखी मां को क्या शिक्षा देने का प्रयास कर रहे थे कि मृत्यु जो है वो क्या है, जीवन का सत्य है। अब आता है उपनिषद।
जिस समय बुद्ध उपदेश दे रहे थे उसी समय या उससे भी थोड़ा पहले दूसरे अन्य चिंतक भी कठिन प्रश्नों का उत्तर ढूँढने का प्रयास कर रहे थे। उनमें से कुछ मृत्यु के बाद के जीवन के बारे में जानना चाहते थे, जबकि अन्य यज्ञों की उपयोगिता के बारे में जानने को उत्सुक थे। इनमें से अधिकांश चिंतकों का मानना था कि विश्व में कुछ तो ऐसा है जो स्थायी है और जो कि मृत्यु के बाद भी बचा रहता है। उन्होंने इसका वर्णन आत्मा तथा ब्रह्म अथवा सार्वभौम आत्मा के रूप में किया है। वे मानते थे कि अंततः आत्मा और ब्रह्म एक ही है। तो उपनिषद जो मैंने आपको ज्ञानकांड ऊपर बताया था, यहाँ जो उपनिषदों में आत्मा एक प्रमुख विषय है और आत्मा और ब्रह्म, ये ब्रह्म ईश्वर से भी देखिए ऊपर एक सत्ता है। ईश्वर जो है उसको हम जो है उनके गुणों का वर्णन कर सकते हैं, लेकिन ब्रह्म जो है इनके गुणों का वर्णन नहीं किया जा सकता, यानी इनको निर्गुण कहा गया है, निर्गुण ब्रह्म। और आत्मा और ब्रह्म ये दोनों एक ही हैं। उपनिषदों में जो आत्मा का वर्णन है उस आत्मा को आप यह मत समझना कि आत्मा ऊपर जाएगी, स्वर्ग मिलेगा या नरक मिलेगा, वो चीजें थी ब्राह्मण में, यानी जो कर्मकांड था वहाँ थी वो। उपनिषदों में आत्मा और ब्रह्म को एक माना गया है और कहा भी गया है कि ये ब्रह्म सत्यम जगत मिथ्या जीवो ब्रह्मेव ना पर, यानी ब्रह्म सत्य है और जगत जो है ये ये मिथ्या है। जीवो ब्रह्मेव ना पर, यानी जीव और ब्रह्म, जीव से मतलब आत्मा से, जीव और ब्रह्म ना पर ना पर मतलब दोनों एक ही हैं। तो ऐसे कई विचारों का संकलन उपनिषदों में हुआ। उपनिषद उत्तर वैदिक ग्रंथों का हिस्सा थे। उपनिषद का शाब्दिक अर्थ है गुरु के समीप बैठना। उत्तर वैदिक ग्रंथों से मतलब जो है वो केवल वो बाकी तीन बचे हुए वेद नहीं है, वो तो जो कर्मकांड वाला समय आ चुका था और उसके और बाद का जो समय है वो है ये। इन ग्रंथों में अध्यापकों और विद्यार्थियों के बीच बातचीत का संकलन किया गया है। तो उपनिषद का शाब्दिक अर्थ होता है गुरु के समीप बैठना। प्राय ये विचार सामान्य वार्तालाप के रूप में प्रस्तुत किए गए हैं। तो अब भारतीय दर्शन की छह पद्धति षड दर्शन। सदियों से भारत द्वारा सत्य की बौद्धिक खोज का प्रतिनिधित्व दर्शन की छह शाखाओं ने किया। ये वैशेषिक, न्याय, सांख्य, योग, पूर्व मीमांसा और वेदांत या उत्तर मीमांसा के नाम से जाने जाते हैं। दर्शन की इन छह पद्धतियों की स्थापना क्रमशः ऋषि कणाद, गौतम, कपिल, पतंजलि, जैमिनी और व्यास द्वारा जो है की गई मानी जाती है, जो आज भी देश में बौद्धिक चर्चा को दिशा देते हैं। जर्मन मूल के ब्रिटिश भारतविद फ्रेडरिक मैक्स मुलर के अनुसार दर्शन की इन छह शाखाओं का विकास कई पीढ़ियों के दौरान व्यक्तिगत विचारकों के योगदान से हुआ। यद्यपि ये एक दूसरे से भिन्न दिखते हैं, तथापि सत्य की इनकी समझ में आधारभूत तालमेल दिखता है।
और ये जो छह दर्शन है, इन छह दर्शनों में भी जो सबसे प्राचीन दर्शन है, वो सांख्य दर्शन है। यानी जो भगवान कृष्ण है, उनसे भी पहले का माना जाता है सांख्य दर्शन। तो ये सब के जो हैं, ये के देने वाले कौन हैं? और मेन जो थीम है इन दर्शनों की, वो एक ही है। तो षड दर्शन में ये माने जाते हैं छह दर्शन। अब आता है बुद्धिमान भिखारी। यह वार्तालाप छांदोग्य उपनिषद नामक प्रसिद्ध उपनिषद की एक कहानी पर आधारित है। सोनक और अभिप्रतारिण नामक दो ऋषि सार्वभौम आत्मा की उपासना कर रहे थे, करते थे। तो इनके नाम से पूछ सकता है कि ये जो एक कहानी है, इनके नाम के दो ऋषि हैं, कौन से उपनिषद में ये कहानी है? तो छांदोग्य उपनिषद में। एक बार जो ही वे भोजन करने के लिए बैठे, एक भिखारी आया और भोजन मांगने लगा। शौनक ने कहा कि हम तुम्हें कुछ नहीं दे सकते। भिखारी ने कहा, विद्वजन आप किसकी उपासना करते हैं? तो अभिप्रतारिण ने कहा, सार्वभौम आत्मा की। ओ है, इसका मतलब आप मानते हैं कि सार्वभौम आत्मा संपूर्ण विश्व में विद्यमान है? ऋषियों ने कहा हाँ हाँ हम ये जानते हैं। तो भिखारी ने फिर पूछा, जब ये सार्वभौम आत्मा संपूर्ण विश्व में विद्यमान है तो मेरे अंदर भी विद्यमान है? तो मैं कौन हूँ? मैं भी विश्व का ही एक भाग हूँ। तो तुम सत्य बोलते हो युवा ब्राह्मण, इसलिए हे ऋषियों, मुझे भोजन न देकर आप उस सार्वभौम आत्मा को भोजन देने से मना कर रहे हैं। तो भिखारी की बात की सच्चाई जानकर ऋषियों ने उसे भोजन दे दिया। तो ये कहानी घटनाक्रम है कि किस प्रकार से भिखारी ने भोजन पाने के लिए ऋषियों को मनाया। इन चर्चाओं में भाग लेने वाले अधिकांशतः पुरुष ब्राह्मण तथा राजा होते थे। कभी-कभी गार्गी जैसी स्त्री विचारकों का भी उल्लेख मिलता है। विद्वता के लिए प्रसिद्ध गार्गी राज दरबारों में होने वाले वाद विवाद में भाग लिया करती थी। निर्धन व्यक्ति इस तरह के वाद विवाद में बहुत कम ही हिस्सा लेते थे। इस तरह का एक प्रसिद्ध अपवाद सत्यकाम जाबाल का है। सत्यकाम जाबाल का नाम उसकी दासी माँ के नाम पर पड़ा। सत्यकाम के मन में सत्य जानने की तीव्र जिज्ञासा उत्पन्न हुई। गौतम नामक एक ब्राह्मण ने उन्हें अपने विद्यार्थी के रूप में स्वीकार किया और वह अपने समय के सर्वाधिक प्रसिद्ध विचारकों में से एक बन गए। उपनिषदों के कई विचारों का विकास बाद में प्रसिद्ध विचारक शंकराचार्य के द्वारा किया गया, जिसके बारे में तुम कक्षा सात में पढ़ोगी। तो मैंने आपको बताया था कि उपनिषदों की बहुत खतरनाक और सही सटीक और व्याख्या जिसने की है वो है शंकराचार्य जी। फिर है व्याकरणविद पाणिनि। इस युग में कुछ अन्य विद्वान भी खोज कर रहे थे। उन्हीं प्रसिद्ध विद्वानों में एक पाणिनि ने संस्कृत भाषा के व्याकरण की रचना की। उन्होंने स्वरों और व्यंजनों को एक विशेष क्रम में रखकर उनके आधार पर सूत्रों की रचना की। तो ये सूत्र बीजगणित के सूत्रों से काफी मिलते जुलते हैं। इनका प्रयोग कर उन्होंने संस्कृत भाषा के प्रयोगों के नियम लघु सूत्रों के रूप में लिखे।
तो पाणिनि का संस्कृत भाषा की व्याकरण की रचना की थी, ये महत्वपूर्ण है, बाकी तो ये कोई नहीं पूछता। जैन धर्म, इस युग में अर्थात लगभग 2500 वर्ष पूर्व जैन धर्म के 24वें व अंतिम तीर्थंकर वर्धमान महावीर ने भी अपने विचारों का प्रसार किया। वह वज्जी संघ के लिच्छवी कुल के एक क्षत्रिय राजकुमार थे। इस संघ के विषय में तुमने अध्याय पांच में पढ़ा है। तीस वर्ष की आयु में उन्होंने घर छोड़ दिया और जंगल में रहने लगे। बारह वर्ष तक उन्होंने कठिन तपस्या और एकाकी जीवन व्यतीत किया। उसके बाद उन्हें ज्ञान प्राप्त हुआ। तो उस वक्त डिस्टर्ब करने के लिए मोबाइल फोन, फेसबुक, व्हाट्सएप नहीं होते थे, तो इसलिए जो है वो व्यक्ति एकांत में जो है तपस्या कर सकता था। अगर उस वक्त ये चीज़ें होती तो लोगों को दिक्कत आती फिर तपस्या करने में। उनकी शिक्षा सरल थी। सत्य जानने की इच्छा रखने वाले प्रत्येक स्त्री और पुरुष को अपना घर छोड़ देना चाहिए। उन्हें अहिंसा के नियमों का कड़ाई से पालन करना चाहिए, अर्थात किसी भी जीव को न तो कष्ट देना चाहिए और न ही उसकी हत्या करनी चाहिए। महावीर का कहना था कि सभी जीव जीना चाहते हैं, सभी के लिए जीवन प्रिय है। आप ये देखिए कि उन्होंने अहिंसा का इतना बड़ा सिद्धांत बौद्ध, जो बौद्ध दर्शन है उन्होंने भी दिया और इन्होंने भी जैन दर्शन ने भी बात की, पर जैन दर्शन ने अहिंसा को अधिक महत्व दिया है। उसका रीजन मैं आपको मैं शुरू में कहानी सारी समझा चुका हूं। जब मैंने आपको बताया कि कर्मकांड बढ़ गए थे, बलि प्रथा भी बहुत ज्यादा बढ़ गई थी, जानवर मारे जा रहे थे जो जिनकी बलि दी जाती थी, बैल हो गए ये इस तरह के, और भार ढोने के लिए, बोझा ढोने के लिए बैलों की जरूरत है। हम बैलों की दे रहे हैं बलि, तो फिर बैल आएंगे कहां से? जब आप इन पशुओं की बलि देने लग जाओगे, भैंसा है, बैल है, जब इनकी बलि दोगे तो पशु आएंगे कहां से? तब आप देखिए उसी समय फिर जब वो चीज अपनी सर्वोच्च पराकाष्ठा तक पहुंच गई थी, बलि प्रथा, कर्मकांड, तब महावीर स्वामी और महात्मा बुद्ध की एंट्री होती है और ये उन्हीं चीजों पर वार करते हैं जो वास्तव में गलत थी और जिनकी वजह से बहुत ज्यादा इस जो है नुकसान हो रहा था पूरी पूरी सोसाइटी को, पूरे देश को। सभी जीव जीना चाहते हैं और सभी के लिए जीवन प्रिय है। तो देखिए कितने बड़े लॉजिक हैं और यही History का मजा है कि हर चीज कड़ी से कड़ी जुड़ी होती है। अब आप केवल डायरेक्ट ये पॉइंट पढ़ते हो कि इन्होंने अहिंसा का सिद्धांत दिया था, उसके पीछे की कड़ियां देखिए कि वो अहिंसा का सिद्धांत इन्होंने क्यों दिया, क्योंकि उस वक्त बलि प्रथा सर्वोच्च अपने पीक पॉइंट पे थी।
तो इसलिए उस चीज को दूर करने के लिए सिद्धांत देते हैं। यही कारण है कि साधारण जन भी उनके और उनके अनुयायियों की शिक्षा को समझ सके। देश के अलग अलग हिस्सों में प्राकृत के अलग अलग रूप प्रचलित थे। प्रचलन क्षेत्र के आधार पर ही उन्होंने अलग अलग नाम थे। जैसे मगध में बोले जाने वाली प्राकृत जो है वो क्या कहलाती थी? मागधी कहलाती थी। जैन नाम से जाने गए महावीर के अनुयायियों को भोजन के लिए भिक्षा मांगकर सादा जीवन बिताना होता था। उन्हें पूरी तरह से ईमानदार होना पड़ता था और चोरी न करने की सख्त हिदायत थी। उन्हें ब्रह्मचर्य का पालन करना होता था। पुरुषों को वस्त्रों सहित सब कुछ त्याग देना पड़ता था। जैन शब्द जो है वो जिन से निकला है, जिसका अर्थ होता है विजेता। तो महावीर के लिए जिन शब्द का प्रयोग क्यों हुआ? तो क्योंकि अपने इंद्रियों को उन्होंने विजित कर लिया था। अधिकांश व्यक्तियों के लिए ऐसे कड़े नियमों का पालन करना बहुत कठिन था। फिर भी हजारों व्यक्तियों ने इस नई जीवन शैली को जानने और सीखने के लिए अपने घरों को छोड़ दिया। कई अपने घरों पर ही रहे और भिक्षु भिक्षुणी बने लोगों को भोजन प्रदान कर उनकी सहायता करते रहे। मुख्यतः व्यापारियों ने जैन धर्म का समर्थन किया। किसानों के लिए इन नियमों का पालन अत्यंत कठिन था, क्योंकि फसल की रक्षा के लिए उन्हें कीड़े मकोड़ों को मारना पड़ता था। बाद की सदियों में जैन धर्म उत्तर भारत के कई हिस्सों के साथ साथ गुजरात, तमिलनाडु और कर्नाटक में भी फैल गया। महावीर और उनके अनुयायियों की शिक्षाएं कई शताब्दियों तक मौखिक रूप में रही। वर्तमान रूप में उपलब्ध जैन धर्म की शिक्षाएं 1500 वर्ष पूर्व गुजरात में वलभी नामक स्थान पर लिखी गई थी। तो देखिए, जैन धर्म और बौद्ध धर्म है, दोनों को ही जो राजा थे, राजाओं ने खूब इनको संरक्षण दिया। आप राजस्थान के अंदर देख लीजिए कि जैन धर्म के कितने ज्यादा मंदिर हैं। देलवाड़ा के देख लीजिए, जो राजस्थान के सबसे, क्या पूरे भारत के सबसे सर्वश्रेष्ठ मंदिरों में माने जाते हैं जो, तो वो देलवाड़ा के जैन मंदिर हैं। यहाँ की बात करें राजस्थान की, भारत में भी बहुत है। तो राजस्थान के अंदर कोई सा शहर या सिटी या कोई गांव ऐसा नहीं होगा, गांव से मतलब कोई भी कस्बा, तहसील वगैरह, जहां कोई जैन मंदिर ना हो। तो राजाओं ने खूब इनको संरक्षण दिया। और जो अच्छी बातें करेंगे, अहिंसा की बातें करेंगे, सब जीवों का ख्याल रखना चाहिए, किसी की हत्या नहीं करनी चाहिए, तो निश्चित रूप से राजा जो है उनको संरक्षण भी देंगे। तो इस वीडियो में हम इतना ही पढ़ेंगे, बाकी जो और नेक्स्ट वीडियो के अंदर आगे हम इसको कंटिन्यू करेंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।